एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। अभी कुछ दिन पहले आपने न्यूज़ सुनी थी कि व्हाट्सएप को इंडिया में बैन किया जा रहा है, नहीं चलेगा, बट पाकिस्तान ने ये फाइनली कर दिया है। पहली बार हमसे किसी चीज में वो एक कदम आगे निकले हैं, समझे। हम लोग सोच रहे हैं कि ऐसा करेंगे और उन्होंने ऐसा कर दिया। व्हाट्सएप को बैन करके उन्होंने अपना चैटिंग ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम रखा है बीप पाकिस्तान। आखिर ऐसा उन्होंने क्यों किया? पेगासस क्या होता है? क्योंकि वहां के जो लोग हैं, वहां की जो मीडिया है, उसका कहना है कि हमारे जो सैनिक हैं उनकी जासूसी करी जा रही थी, हमारी जो पर्सनल डेटा है वो लीक हो रहा था, हमारे ऊपर 2019 में पेगासस अटैक भी किए गए थे। इस वजह से हमने अपना पर्सनल सोशल मीडिया, पर्सनल जो चैटिंग ऐप है उसको लॉन्च किया है, जो कि पर्सनली सेना के लिए वहां की यूज किया जाएगा। यानी कि सेना जो मैसेज एक दूसरे को भेजती है, जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट एक दूसरे को भेजती है, वो कहीं लीक ना हो जाए, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने अपना पर्सनल जो कहते हैं ना बीप पाकिस्तान, वो लॉन्च कर दिया है। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, क्या महत्वपूर्ण बातें हैं और भारत को इससे क्या असर पड़ सकता है, इन सारी चीजों को हम समझेंगे। शुरुआत कर लेते हैं आज की क्लास की। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं क्या है न्यूज और क्या बातें कही गई हैं। Why Pakistan launching WhatsAppRival beep Pakistan has users in the country worried. यानी कि जो लोग व्हाट्सएप यूज कर रहे हैं पाकिस्तान में, अब वो थोड़ा सा परेशान हो गए हैं पाकिस्तान के इस बीप को लॉन्च करने से, ठीक है। देखिए, ये जो शुरुआती तौर पर लॉन्च किया गया था, बेसिकली ये लॉन्च किया है शुरुआती तौर पर उनके सैनिकों के लिए, वो जो सेना में लोग हैं, उनके जो मिलिट्री में लोग हैं, उनके लिए लॉन्च किया गया है। जो बड़े-बड़े ऑफिशियल्स हैं, मिनिस्ट्री में बैठे हैं, वो अब सिर्फ और सिर्फ बीप पाकिस्तान का यूज करेंगे। तो आप ये चीज समझो कि जब पाकिस्तान पर्सनली अपना सोशल मीडिया, पर्सनल अपना मैसेजिंग प्लेटफॉर्म ला रहा है, इसका मतलब ये है कि वो कहीं ना कहीं इन चीजों को जरूर देख रहा है कि मैं जो पर्सनल कार्य कर रहा हूं, यानी मेरा जो डेटा है वो लीक हो रहा है। कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो अदर जो कंट्रीज है उनको पता चल जा रही हैं। तो अब मुझे क्या करना है, इसको साइड लाइन करना है, क्योंकि पेगासस, अगर आपको नहीं पता है कि पेगासस, अ, स्पैमवेयर या सॉफ्टवेयर क्या होता है, तो इस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर यह भी हो सकता है कि पाकिस्तान कुछ बड़ा, बड़ा आपका प्लान करने वाला हो, चाहे वो किसी युद्ध को लेकर हो, चाहे वो किसी अदर स्ट्रेटेजी को लेकर हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर को लेकर के हो। अभी तक हमें कुछ ना कुछ लिंक्स मिल जाते थे, लेकिन अब क्या है, जब से इनका पर्सनल ये मैसेजिंग ऐप लॉन्च हो जाएगा तो ये पूरी तरीके से ओपेक हो जाएगा, जिसका एक्सेस हमें बहुत अच्छे से नहीं मिल सकता। पहले भी किसी का एक्सेस था नहीं, लेकिन आप देखते हो कि हर एक कंट्री एक दूसरे की जासूसी करवाती रहती है, सबको पता रहता है कौन सी कंट्री क्या प्लान कर रही है, कौन क्या करने वाला है, कैसे करने वाला है। तो वैसे ही वहां पर हमारी थोड़ी बहुत हेल्प तो हो ही जाती थी।
ठीक है, अब देख लेते हैं, इसे शुरू से सरकारी कर्मचारियों के लिए डिजाइन किया गया था, लेकिन अब इसको सार्वजनिक तौर भी, तौर पर भी लॉन्च किया जा रहा है, यानी वहां के जो नॉर्मल पीपल हैं वो भी इसको यूज कर सकेंगे। तो आपकी इस पर क्या राय है, मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये जो अपना पर्सनल रिलीज कर रहे हैं, पर्सनल ला रहे हैं, इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा और क्या ये सही है या गलत है। ठीक है, आगे बात करते हैं। यह कदम देश में व्हाट्सएप के प्रदर्शन को लेकर के बढ़ती चिंताओं के बीच उठाया गया है, जिसके कारण उपयोगकर्ता संभावित इंटरनेट प्रतिबंध को मानते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो कुछ पार्टीज हैं वो ये कह रही हैं कि आप ये जो BEEP PAKISTAN ला रहे हो, इससे हमारी जो वॉइस है आप उसको दबाने का कार्य कर, जैसे हर सब हर जगह सामाजिक कार्यकर्ता होते हैं, हाँ, वहां पर वो गवर्नमेंट के खिलाफ बोलते हैं, भारत में भी बोलते हैं, तो वो लोग चिंतित हैं कि अब जब ये व्हाट्सएप बैन कर देंगे और रेगुलेट करेगा कौन BEEP PAKISTAN को पूरी तरीके से, वहां की जो आर्मी है, वहां के जो लोग हैं, यानी कि अब हम जो कोई भी मार्च निकालना चाह रहे होंगे, कोई आंदोलन करना चाह रहे होंगे, तो आप मुझे अब क्या करोगे, पूरी तरीके से रेगुलेट करोगे, एनजीओ को रेगुलेट करोगे, जो सामाजिक पार्टीज हैं उनको रेगुलेट करोगे। अब किसी भी तरीके का विद्रोह अब पाकिस्तान में देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपको कुछ अनौपचारिक लगेगा, कोई पर्सन अनौपचारिक लगेगा, तो उसको आप हमेशा के लिए ब्लॉक कर दोगे, यानी कि वो कभी भी व्हाट्सएप यूज नहीं कर सकता, यानी कि BEEP PAKISTAN यूज नहीं कर सकता है। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि क्या किया जाता है, जब कोई अनऑथराइज चीजें करता है, जैसे कंगना रनौत को ट्विटर ने ब्लॉक कर दिया था, ठीक है, उन्होंने कुछ पोस्ट करी थी, तो वैसे ही अब BEEP PAKISTAN के थ्रू कोई अगर ऐसा नेता होगा जो कोई भड़काऊ भाषण दे रहा होगा, उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा, यानी कि अब डिक्टेटरशिप धीरे धीरे पाकिस्तान में आपको देखने को मिल सकती है। तो ये बहुत ही ज्यादा एक चिंताजनक वाली बात है, जो कि सुरक्षा के दृष्टि से भी चिंताजनक है और बाकी बाकी जो लोग हैं वहां पे जो रह रहे हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उनके दृष्टि से भी ये बहुत ही ज्यादा चिंताजनक होने वाला है। सरकार कुछ समय से BEEP PAKISTAN विकसित कर रही है, इसका परीक्षण वर्तमान में IT मंत्रालय के भीतर चल रहा है। आधिकारिक ऐप की मजबूत सुरक्षा विशेषज्ञताओं और डेटा गोपनीयता पर जोर दिया गया है, यानी पूरी तरीके से ये सिक्योरिटी बिल्ड होगा, गोपनीयता रहेगी, किसी भी तरीके से सिक्योरिटी इसकी लीक नहीं हो सकती है। यह विदेशी प्लेटफॉर्म के लिए ज्यादा सुरक्षित विकल्प के रूप में पेश करते हैं। ठीक है, और जो स्पेशली यहाँ पर बोला गया है, जो हम इसमें सिक्योरिटी बिल्ड कर रहे हैं, जो विदेशी ऐप्स या विदेशी प्लेटफॉर्म्स हैं उनसे अच्छी सिक्योरिटी हम इसमें दे रहे हैं, ताकि कोई अदर कंट्री हमारे इस ऐप को हैक ना कर सके, हमारे इस ऐप पर जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको ना देख सके। अगर आप सभी को पता हो तो पाकिस्तान के पास दुनिया के बेस्ट हैकर्स हैं। इस चीज का अवार्ड पाकिस्तान के पास है, आप मानिए चाहे ना मानिए, लेकिन हाँ ये अच्छी चीज है कि उनके पास दुनिया के बेस्ट हैकर्स हैं। बेस्ट हैकर्स आपको पाकिस्तान में मिलेंगे जो किसी भी चीज को हैक कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। BEEP PAKISTAN 45 दिनों में आपका शुरू हो जाएगा, अभी ये ट्रायल पीरियड है। तो आईटी दूरसंचार राज्य मंत्री हैं यहाँ की शाजा फातिमा, इन्होंने बताया है कि अभी ये ट्रायल पीरियड पे है। एप्लीकेशन का डिजाइन इतना मजबूत है कि अगर चाहे तो इसके बाद के चरणों में पाकिस्तान के आम नागरिकों को भी इसको दिया जा सकता है। हक जो कि यहाँ पर आईटी वर्तमान में आईटी नेशनल असेंबली के स्थायी समिति के प्रमुख हैं। इन्होंने बोला है कि सरकार अगले 45 दिनों के भीतर अपने सभी कर्मचारियों के लिए एप्लीकेशन शुरू करने की योजना बना रही है, यानी कि 45 दिन में अब आपका ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, पहले इसे व्हाट्सएप किलर के रूप में प्रचारित किया जा रहा था, नाम रखा गया था व्हाट्सएप किलर, लेकिन बाद में ये नाम चेंज करके रख दिया गया इसका पाकिस्तान बीप। ठीक है, बोला जा रहा है कि इसमें संवेदनशील जानकारी की सुरक्षा निहित है, डिजिटल संप्रभुता को ये मजबूत करेगा और इसी उपकरण के रूप में इसको तैयार किया गया है। ठीक है, पाकिस्तान का उद्देश्य था कि मजबूत प्लेटफॉर्म जो है वो पाकिस्तान के लिए बिल्ड किया जाए, इसलिए उन्होंने इस प्लेटफॉर्म को बिल्ड किया। साथ ही साथ उन्होंने बोला कि हमने ये जो घरेलू मैसेजिंग ऐप बनाने का तब सोचा जब 2019 की घटना सामने आई और हमारे ऊपर पेगासस का स्पाईवेयर हुआ। पेगासस स्पाईवेयर आखिर क्या है, इसको भी हम समझेंगे। साथ ही साथ बोला कि ये जो व्हाट्सएप की सुरक्षा है इसको लेकर के हमें बहुत ज्यादा चिंता है। हमारे जो कई बार ऐसे कंसर्न रहे कि हमारी चीजें लीक हो गई हैं, हमारे प्लान्स लीक हो गए हैं, हमारी जो हम सोचते हैं या सिक्योरिटीज है वो लीक हुई है, इस वजह से हम इस व्हाट्सएप को हटा रहे हैं। आगे देख लेते हैं पेगासस स्पाईवेयर जिसकी मैं बात कर रही थी। देखिए, पेगासस एक जासूसी सॉफ्टवेयर का नाम है और इसको बिल्ड किसने किया है? इसको बिल्ड किया गया है इजरायली सॉफ्टवेयर कंपनी है एनएसओ ग्रुप, इसने इसको बनाया है। इस अपने स्पाईवेयर के जरिए आप देखोगे कि पचास हजार से ज्यादा फोन्स को टारगेट किया गया। तो इस फोन में आप देखोगे कि सिर्फ एंड्रॉयड फोन यूजर नहीं है, आईओएस यूजर भी इसमें शामिल हैं। यानी कि अब आपकी जो एप्पल है, एप्पल की सिक्योरिटी आप कहते हो ना बहुत मजबूत है, ब्लैकबेरी की सिक्योरिटी बहुत, फोन जो होते हैं उसकी सिक्योरिटी बहुत ज्यादा मजबूत होती है, लेकिन जो एनएसओ है उससे कुछ भी बचा हुआ नहीं है। पचास हजार फोन्स का डेटा इन्होंने टारगेट किया था और पचास हजार फोन्स की जासूसी इसके माध्यम से की गई थी और जिसमें से आपके तीन सौ भारतीय भी शामिल थे। एनएसओ ग्रुप का बनाया पेगासस एक जासूसी सॉफ्टवेयर है। और यहाँ पर ये ध्यान देना कि ये जो फोन है, जो टारगेट के फोन है, उनमें जाकर के डेटा लेकर इसे सेंटर तक पहुंचा देता है, यानी कि जिसने इससे डेटा मांगा है वो उसको डेटा दे देते हैं जाके। इसे एंड्रॉयड और आईओएस दोनों पर टारगेट किया जा सकता है। सॉफ्टवेयर के फोन में इंस्टॉल होते ही फोन सर्विलांस डिवाइस के तौर पर काम करने लगता है आपका। और इजरायली कंपनी के अनुसार इसे क्रिमिनल और टेररिस्ट को ट्रैक करने के लिए बनाया गया था। तो इन्होंने बनाया किसके लिए था? टेररिस्ट और क्रिमिनल्स के लिए। लेकिन ये आप देखोगे कई बड़े नेताओं की यहाँ पर पेगासस के द्वारा जासूसी भी की गई है, उनका पर्सनल डेटा भी निकाला गया है, जिसका यूज आगे किया गया पॉलिटिकली तौर पर, जहां यूज किया गया अपनी पार्टी बनाने को लेकर के। ठीक है, आगे देखते हैं, इसे सिर्फ सरकार को ही कंपनी बेचती है। ये जो डेटा मिलेगा इसको देगी किसे? सिर्फ सरकार को, कहीं और डेटा नहीं देगी। ये इस कंपनी का रूल है और ये जो करवाती है वो सिर्फ सरकार ही जासूसी करवा सकती है। इसके सिंगल लाइसेंस के लिए सत्तर लाख रुपए तक खर्च करने पड़ते हैं, यानी कि अगर एक बार आपको इसका लाइसेंस चाहिए, एक बार आपको डेटा चाहिए, then you have to pay seventy lakhs rupees. ठीक है, फोन की खामी का फायदा उठा पेगासस को इंस्टॉल किया जाता है और इसके लिए कई तरीके का यूज किया जाता है।
तो आपके फ़ोन में क्या किया जाएगा, इसको अपने आप से इंस्टॉल कर दिया जाएगा। और जैसे ही आप अपने फ़ोन में पेगासस इंस्टॉल करोगे, आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितना भी डेटा है, इस कंपनी के पास पहुंच जाएगा और ये कंपनी ये जो डेटा है आपका उसको किसको दे देगी, सरकार को बेच देगी। ठीक है, तो ये काम करती है ये पेगासस आपका जो जासूसी है। ठीक है, कुछ पाकिस्तानी भी पाकिस्तान को लेकर के चिंतित हैं। अब यहाँ पर कुछ पाकिस्तानी हैं जो भी पाकिस्तान को लेकर के चिंतित इसलिए हैं कि मैंने बोला उन पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, उनको ब्लॉक किया जा सकता है, उनकी आवाज को दबाया जा सकता है। ठीक है, तो हालांकि आलोचक इस ऐप को ऑनलाइन संवाद को नियंत्रित करने और सूचना तक पहुंच को सीमित करने की सरकार की व्यापक रणनीति का हिस्सा मान रहे हैं। कई बार ऐसा होता है गवर्नमेंट कुछ चीजें बाहर नहीं आने देना चाहती है और ये किसी भी देश के साथ हो सकता है। ये सिर्फ मैं पाकिस्तान या फिर इंडिया का नाम नहीं लूंगी, बहुत सारी कंट्रीज हैं। चाइना से बड़ा डिक्टेटर कौन है, नॉर्थ कोरिया, आप जानते हो। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो गवर्नमेंट नहीं चाहती कि आम जनता को पता चले। तो अब अगर उनके पास उनका मैसेजिंग ऐप है तो उसको किसी भी तरीके से रेगुलेट करेंगे। इसलिए वहां के लोग चिंतित हैं कि अब मुझे जो जानकारी मिलनी चाहिए सरकार की तरफ से वो नहीं मिलेगी, मुझे जो डेटा जो मुझे जानना चाहिए, इससे हमारी जो कहते हैं ना कि एक तरीके से जो अधिकार है उसका कहीं ना कहीं हनन हो रहा है। व्हाट्सएप में हाल ही में हुई रुकावटों और बीप पाकिस्तान के विकास ने सरकार की मुफ्त और खुले इंटरनेट के प्रति प्रतिबद्धता पर सवाल खड़े कर दिए हैं। डिजिटल अधिकारों के पक्षधारों को संदेह है कि असहमति को दबाने और मुक्त भाषण पर नकेल कसने के उद्देश्य से जो लोग भाषण देते हैं, ये आपका इंटरनेट फायरवॉल का उपयोग किया जा रहा है इसके तहत, और ये बहुत ही ज्यादा चिंताजनक बात हो भी जाती है। बाकी आपके इस पर क्या राय है, मैं अवश्य जानना चाहती हूँ कि ये बीप पाकिस्तान कितने हद तक सही है, कितने हद तक गलत है। मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.